जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ आप सभी के लिए एक बहुत ही गजब की खुशखबरी, एक बहुत ही शानदार वाली न्यूज़ लेके आया हूँ यहाँ पर। और जो आपका सपना है JRF क्वालिफाई करने का, वो आपका पूरा होने वाला है। जब एग्जाम डेट आई थी ना, सभी का सपना टूट गया था कि भाई अब तो JRF नहीं होगा फरवरी में, क्योंकि सब आस लगा के बैठे थे कि पेपर जून में होगा। फिर ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई करना शुरू कर दिया, लेकिन अभी भी डर गुस्सा रहता है कि यार पता नहीं JRF होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा। तो यहाँ पर मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ एक इतनी गजब की प्लानिंग। देखो, प्लानिंग सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। एक अच्छी प्लानिंग है तो आप एक काम को बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हो, और यदि आपकी प्लानिंग अच्छी नहीं है तो आप बहुत अच्छे से काम को नहीं कर सकते हो। देखो, बहुत सारे कैंडिडेट होंगे आपके रिलेशनशिप में या आपकी जानकारी में जो बहुत कम पढ़ते हैं, लेकिन वो बहुत अच्छा स्कोर करते हैं, वो नौकरी के भी लग चुके हैं, क्योंकि वो बहुत ही अच्छी प्लानिंग के साथ काम करते हैं, वो प्लानिंग के साथ पढ़ते हैं। और बहुत सारे ऐसे होंगे, हो सकता है आप खुद भी हो, जो दिन रात पढ़ने के लगे रहते हो, पता नहीं कितने दिन से पढ़ रहे हो आप, लेकिन फिर भी नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि आपकी प्लानिंग अच्छी नहीं थी, ठीक है ना। तो प्लानिंग का सही होना सबसे ज्यादा जरूरी है। देखो, मेहनत करने से जरूरी नहीं है कि कोई एग्जाम क्वालिफाई कर पाओ आप, लेकिन यदि आप सही प्लानिंग के साथ मेहनत करते हो ना, तो 100% पॉसिबिलिटी है कि आप बहुत ही गजब के स्कोर के साथ एग्जाम क्वालिफाई करेंगे। तो यहाँ पर मैं आज आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ प्लानिंग के बारे में, फर्स्ट पेपर की और ज्योग्राफी की। यदि आपका सब्जेक्ट ज्योग्राफी है तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना, और यदि आपका सब्जेक्ट ज्योग्राफी के अलावा है लेकिन फर्स्ट पेपर में आपके गजब का स्कोर नहीं हो पाता है, फर्स्ट पेपर की वजह से आपका नेट रुक जाता है, फर्स्ट पेपर की वजह से आपका JRF रुक जाता है, तो आप इस वीडियो को जरूर देखना। हिंदी मीडियम के प्यारे साथियों के लिए मेरा केवल एक सपना है कि अब हिंदी मीडियम के किसी भी कैंडिडेट का फर्स्ट पेपर की वजह से ना तो JRF रुकना चाहिए और ना ही नेट रुकना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर मैं 40 दिन की प्लानिंग के ऊपर वीडियो बनाने, बना रहा हूँ। यहाँ पर ज्योग्राफी में भी 40 दिन की प्लानिंग और फर्स्ट पेपर में भी 40 दिन की प्लानिंग, और यदि आप इस 40 दिन की प्लानिंग को फॉलो करोगे 100% आपको बहुत ही गजब का स्कोर मिलेगा। देखो, ये मेरे फर्स्ट पेपर का बैच का रिजल्ट है पिछली बार वाले का, जिसमें 621 कैंडिडेट थे, दो बैच थे, एक में 332 कैंडिडेट थे, दूसरे में 208 9 कैंडिडेट थे। अंकिता निर्मा के 42 क्वेश्चन ठीक थे, रवि सियाग पूनम के 41 क्वेश्चन ठीक थे, रामचरण कोमल के 40 क्वेश्चन ठीक थे, ठीक है। 78 नंबर वाले 8 कैंडिडेट थे, 76 नंबर वाले 12 कैंडिडेट थे, 74 नंबर वाले 20 कैंडिडेट थे, 72 नंबर वाले 32 कैंडिडेट थे और 70 नंबर वाले 48 कैंडिडेट थे, ठीक है। मेरा खुद का ज्योग्राफी से 3 बार JRF है। अब मैं बात दिखा देता हूं एक बार मेरा ज्योग्राफी का बैच का रिजल्ट भी।
देखो टोटल तीन सौ इकहत्तर कैंडिडेट थे बैच में, इक्कीस कैंडिडेटों का JRF हुआ था, चौवन कैंडिडेटों का नेट हुआ था। स्नेहा के एक सौ चौवन नंबर आए थे 200 में से, विनोद के एक सौ बावन नंबर आए थे 200 में से, प्राची के 150 नंबर आए थे 200 में से, मधुकर के 150 नंबर आए थे 200 में से और मोनाली के 150 आए थे 200 में से। और ये वो मेरे प्यारे साथी है जिनका JRF हुआ था। ठीक है, अब मैं यहाँ पर बात करता हूँ फर्स्ट पेपर की प्लानिंग के ऊपर। देखो सबसे मेन, सबसे ज्यादा जरूरी है कि पेपर लेवल और पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग पढ़ना। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि क्वेश्चन किस लेवल का आ रहा है, ठीक है ना। दूसरी बात, क्वेश्चन कहां से बन रहा है, कितना डीपली बन रहा है, किस यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, ये बेसिक जानकारी आपके पास होनी चाहिए। हो सकता है कि कोई यूनिट से केवल दो क्वेश्चन आ रहे हो और उसको आप दिन रात पढ़ने के लगे हुए हो। एक ऐसी यूनिट छोटी सी है, उससे बारह तेरह क्वेश्चन आते हैं, उसको आप पढ़ ही नहीं रहे हो। उल्टा हो गया ना सीन। अच्छी प्लानिंग क्या होती है? अच्छी प्लानिंग यही होती है कि आप उस चीज को पढ़ो जहां से ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, जहां से क्वेश्चन ठीक होने के ज्यादा चांसेज हैं। तो अब मैं फर्स्ट पेपर की प्लानिंग के बात बात करता हूं, बारे, के बारे में बात करता हूं। देखो फर्स्ट पेपर में मेरा टारगेट है, देखो फर्स्ट पेपर हो चाहे ज्योग्राफी हो, मेरा टारगेट केवल JRF होता है और आप भी JRF का ही टारगेट लो, नेट को भूल जाओ। अब फर्स्ट पेपर में मेरा टारगेट है 40 प्लस क्वेश्चन ठीक करना, 50 में से मतलब 80% प्लस का स्कोर करना, और वो भी केवल 40 दिन में। अब मैं यहां पर आपके साथ डिस्कस करूंगा फर्स्ट पेपर की बेस्ट प्लानिंग के बारे में। आपको अच्छी लगे, आपको मजा आए और आपको विश्वास हो जाए कि सच में यदि हम इस प्लानिंग को अप्लाई करेंगे तो 100% हम 40 दिन में 40 प्लस का स्कोर कर सकते हैं। तो आप एक बार आ, आपको आगे अच्छा लगे तो आप बैच ले लेना, बाकी फिर आप खुद की इच्छा है। यहाँ पर हम क्रैश कोर्स के बारे में बात करते हैं। सेशन फर्स्ट लिखा हुआ है। देखो टीचिंग एप्टीट्यूड से पाँच छः क्वेश्चन आते हैं, रिसर्च एप्टीट्यूड से छः सात क्वेश्चन आते हैं, कम्युनिकेशन से दो तीन क्वेश्चन आते हैं, लॉजिकल रीजनिंग से आठ नौ क्वेश्चन आते हैं, रीजनिंग से दो तीन क्वेश्चन, मैथमेटिक्स से दो तीन क्वेश्चन, डीआई के पांच क्वेश्चन आते हैं, आईसीटी इन्वायरमेंट से लगभग दस से ग्यारह क्वेश्चन आते हैं दोनों से, हायर एजुकेशन से तीन से आठ क्वेश्चन आते हैं, करंट अफेयर से एक से तीन क्वेश्चनों के बीच में आते हैं और आरसी के फिक्स पांच क्वेश्चन आते हैं। ये तो था यूनिट वाइज कि किस यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। सेम पैटर्न आपकी इस फरवरी वाले एग्जाम में अप्लाई होने वाला है। अब यहाँ पर क्रैश कोर्स में देखो मैं आपको क्या-क्या प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। क्रैश कोर्स में पिछली बार की तरह तैयार करने वाला हूँ, यहाँ पर बहुत शानदार वाला क्रैश कोर्स तैयार करूंगा। देखो टीचिंग एप्टीट्यूड में कंप्लीट 12 घंटे में तैयार कर दूंगा। टीचिंग एप्टीट्यूड के लिए आपको केवल 12 घंटे पढ़ने हैं, 12 घंटे पढ़ लोगे पाँच छः क्वेश्चन ठीक कर जाओगे। रिसर्च एप्टीट्यूड केवल आपको 13 घंटे पढ़ना है, 13 घंटे पढ़ोगे छः सात क्वेश्चन ठीक कर जाओगे। कम्युनिकेशन केवल आपको 8 घंटे पढ़ना है, 8 घंटे पढ़ोगे 2-3 क्वेश्चन ठीक कर जाओगे। लॉजिकल रीजनिंग आपको केवल 15 घंटे पढ़ना है, जहां से आप 8-9 क्वेश्चन ठीक करने वाले हो। रीजनिंग आपको 12 घंटे पढ़ना है। रीजनिंग बहुत सारे टीचर 4-5 घंटे में करा देते हैं, लेकिन हम बेसिक जीरो लेवल से कराएंगे और जब आपका रीजनिंग स्ट्रॉन्ग हो जाएगा तो आपका मैथमेटिक ऑटोमेटिकली स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर रीजनिंग को ज़्यादा टाइम दिया हूँ, 12 घंटे का।
बारह घंटे में रीजनिंग के दो तीन क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे। यहाँ पर आपकी कैलकुलेशन स्पीड बहुत अच्छी खासी हो जाएगी, जो कि मैथ में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपको। मैथ तीन घंटे में मैं, क्योंकि आजकल हमारे दो तीन टॉपिकों से मैथ के क्वेश्चन आते हैं, सात आठ प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, तो उनकी मैं बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करवा दूंगा आपको, मैं बहुत अच्छे से तरीके समझा दूंगा। तो तीन घंटे में मैं मैथ कंप्लीट करवा दूंगा, जहां से दो तीन क्वेश्चन आने वाले हैं। मैथ के हर एक क्वेश्चन को मैं तीन तरीके से सोल्व करवाऊंगा, अपना देसी तरीका, मैथमेटिकल तरीका और ट्रिक, तीनों में से कोई सा तो याद रहेगा। डीआई दो घंटे में मैं डीआई कंप्लीट करवा दूंगा। हमारे यहाँ पर टेबल चार्ट आता है, पाई चार्ट आता है, लाइन ग्राफ आता है, ठीक है, और परसेंट से आ जाता है, एवरेज से आ जाता है, सिंपल इंटरेस्ट से आ जाता है और नॉर्मल कैलकुलेशन से आता है। तो जो जो फिलहाल में अपने डी I आ रहे हैं उस लेवल के सारे के सारे मैं डी I की प्रैक्टिस करवा दूंगा दो से ढाई घंटे में, ठीक है। इसके अलावा तीस मिनट में मैं आपको समझा दूंगा कि आप आरसी को कैसे सोल्व करें। ये वाला वो पोर्शन था जहां से अंडरस्टैंडिंग बेस के क्वेश्चन आते हैं जिनके हमें वीडियो देखने चाहिए। बाकी आईसीटी मैंने ग्यारह घंटे में कंप्लीट करवा रखा है, ईवीएस में बारह घंटे में कंप्लीट करवा दूंगा, हायर एजुकेशन दस घंटे में कंप्लीट करवा दूंगा और करंट अफेयर दो घंटे में कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। लेकिन कंप्यूटर का, एनवायरनमेंट का, हायर एजुकेशन का और करंट अफेयर का ऐसा पोर्शन है जिसको हमें रटना है। तो इसके आप वीडियो देखने के बजाय आप पीडीएफ पढ़ोगे, पीडीएफ से याद करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी आप वीडियो भी देख सकते हो। तो यदि आप कंप्लीट ग्यारह की जाएगा, दस तो यूनिट हो गई, ग्यारहवा मैथ हो गया और बारहवा करंट अफेयर हो गया। यदि बारह के बारह के आप वीडियो देखोगे ना तो सौ घंटे तीस मिनट में आपके कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा क्रैश कोर्स से, जहां से आप आसानी से चालीस प्लस क्वेश्चन ठीक कर जाओगे, ठीक है। बाकी ये वाला ऐसा पोर्शन है, कौन सा, ये वाला ऐसा पोर्शन है जिसके आपको वीडियो नहीं देखने हैं क्योंकि रटने वाला है। वीडियो में भी मैं उसी तरीके से बताऊंगा, तो इसके बजाय आप डायरेक्टली इसको रट लो। तो यदि हम इस रटने वाले पोर्शन को हटा देते हैं तो आपको मात्र सड़सठ घंटा तीस मिनट वीडियो देखना है, जिसमें आपके चालीस प्लस क्वेश्चन का स्कोर होने वाला है। इसको आप बहुत अच्छे से रट लेना डायरेक्टली, ठीक है। अब देखो यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर हमें कौन कौन से पढ़ रहे हैं, किस तरीके से पढ़ने हैं। सबसे पहले हमें दिसंबर 2021 जून 2022 के यूनिट वाइज तरीके से मैं पेपर प्रोवाइड करवाऊंगा, पिछले वाले यूनिट वाइज तरीके से उनको सोल्व करना। हमें केवल 30 पेपर सोल्व करने हैं और उनको सोल्व ही नहीं करना, उन्हें हमें अच्छे से समझना है और जो याद करने का उसे हमें बहुत अच्छे से याद करना है। फिर आपको टाइम बचे तो आप इसको भी कर सकते हो, दिसंबर 2020 जून 2021 वाले पढ़ लेना, लेकिन पहले हमें दिसंबर 2021 और जून 2022 वाले पढ़ना है। अब यहाँ पर मैं बात करूंगा प्लानिंग के बारे में कि हमें किस तरीके से प्लानिंग करनी चाहिए पढ़ने की। टोटल कितने घंटे हो रहे हैं, पूरे वीडियो देखोगे तो सौ घंटे हो रहे हैं। यदि दिन में छः घंटे आप रेगुलर पढ़ोगे, फर्स्ट पेपर को छः घंटे देते हो, तो मात्र अट्ठारह दिन में आप फर्स्ट पेपर को बहुत अच्छे से पढ़ चुके होंगे, मात्र अट्ठारह दिन में, ठीक है।
छः घंटे पर डे के अकॉर्डिंग। बाकी के फिर आपके पास बाईस दिन का टाइम बचता है, जिसमें आप दस दिन प्रीवियस ईयर पेपर को दे दो और अगले जो बारह दिन है उसमें आप बहुत अच्छे से रिवीजन कर सकते हो। अब देखो यहाँ पर मैं अपनी प्लानिंग के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, यदि आप मेरी प्लानिंग को फॉलो करते हो तो आपको देखो यहाँ पर लिखा हुआ है एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये वाला वो पोर्शन है जिसके आपको वीडियो देखने हैं, ठीक है। इस वाले पोर्शन को आपको वीडियो देखना है और ये वाला वो पोर्शन है जिसके आपको बिना वीडियो देखे हुए डायरेक्टली पीडीएफ से याद करना है। तो इस वाले पोर्शन को तो आपको पीडीएफ से याद करना है और इस वाले पोर्शन को आपको क्या करना है, वीडियो बिल्कुल कंपलसरी है देखना, क्योंकि यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग और प्रैक्टिस टाइप का पोर्शन है, तो इसके आपको वीडियो देखने हैं। तो एक से सात तक का पोर्शन है वो तो क्या है, वीडियो देखने लायक है, जहां से टोटल सड़सठ घंटे तीस मिनट के टोटल क्लास हो रही है। तो ये वाला जो पोर्शन है जो जिसके वीडियो देखने मात्र सड़सठ घंटे के वीडियो देखने हैं। उसके अलावा higher education, current affair, computer और इन्वायरमेंट की आपको डायरेक्टली पीडीएफ से याद करना है। अब ये तो हो गया कि कौन से पोर्शन का हमें वीडियो देखना है, कौन से पोर्शन को हमें पीडीएफ से पढ़ना है। अब यहां पर हम डिस्कस करते हैं कि कौन से पोर्शन को हमें पहले पढ़ना है। देखो रीजनिंग, डीआई, मैथ, आरसी और लॉजिकल रीजनिंग, ये वो यूनिट है जहां पर हमें प्रैक्टिस की जरूरत है। Teaching aptitude, research aptitude, communication और लॉजिकल रीजनिंग, ये वो पोर्शन है जहां पर हमें अंडरस्टैंडिंग, समझने की जरूरत है, प्लस में याद करने की भी जरूरत है। इन्वायरमेंट, कंप्यूटर और हायर एजुकेशन और करंट अफेयर, ये ऐसा पोर्शन है जिसको हमें केवल रटना है, समझने का बहुत ही कम है यहाँ पर। ये मैंने अलग-अलग तरीके से कैटेगरी वाइज में डिवाइड कर दिया इस पोर्शन को, यूनिटों को। अब हमें किस तरीके से क्या करना है, सबसे पहले हमें सेशन फर्स्ट को कंप्लीट करना है जिसकी हमें प्रैक्टिस की जरूरत है, जैसे रीजनिंग, डीआई, मैथ, आरसी और लॉजिकल रीजनिंग। सबसे पहले आप इस पोर्शन को कंप्लीट करना, ठीक है। सबसे पहले ये वाला पोर्शन कंप्लीट करो, उसके बाद में रेगुलर फिक्स कर लो कि मैं डीआई रेगुलर एक डीआई सोल्व करूंगा, रेगुलर एक आरसी सोल्व करूंगा, रेगुलर मैथ के 20 क्वेश्चन सोल्व करूंगा, रेगुलर रीजनिंग के 10 क्वेश्चन सोल्व करूंगा और रेगुलर लॉजिकल रीजनिंग के 20 क्वेश्चन सोल्व करूंगा। आप अपने इस अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। बाकी मैं इसका भी वीडियो बना के बता दूंगा कि आपको बाद में फिर रेगुलर कितने कितने क्वेश्चन सोल्व करने हैं। उसके बाद में आपको सेकंड वाला पोर्शन कंप्लीट करना है सेशन बी, जहां पर आपको केवल समझना है। तो वीडियो देखने वाला teaching aptitude, research aptitude, communication, logical reasoning, फिर इसको कंप्लीट कर दो। और सबसे लास्ट में आप आईसीटी, ईवीएस, हायर एजुकेशन को कंप्लीट करो और फिर उसके बाद में आप प्रीवियस ईयर पेपर को सोल्व करो, ठीक है। चाहो तो आप आरसी को लास्ट के 10 दिन में भी सोल्व कर सकते हो, तब तक के लिए आप आरसी को बिल्कुल हटा दो।
अब यदि या ये वाली प्लानिंग आप अप्लाई करते हो ना, हंड्रेड परसेंट चालीस दिन में आप बहुत ही गजब का स्कोर कर लोगे, ठीक है। मेरा ज्योग्राफी से तीन बार JRF है, बहुत गजब का मेरा हर बार के बैच का रिजल्ट रहता है। तो मेरे को थोड़ा इतना नॉलेज आ चुका है कि मैं आपको बहुत बेस्ट कंटेंट प्रोवाइड करवा सकता हूँ, ठीक है। तो यदि आप मेरे साथ मिलकर फर्स्ट पेपर की तैयारी करना चाहते हो और मेरे क्रैश कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हो तो आप क्रैश कोर्स के साथ जुड़ सकते हो। फीस केवल हजार रुपए क्रैश कोर्स की, चालीस दिन की फीस केवल हजार रुपए है, ठीक है। यदि आप फुल कोर्स लेते हो, आपका टारगेट है जून वाला एग्जाम, ठीक है, और उसके लिए यदि आप फुल कोर्स लेते हो तो फुल कोर्स का नया बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसकी फीस है केवल तेरह सौ रुपए, जिसके साथ आपको क्रैश कोर्स फ्री मिल जाएगा। तो यदि आप जून वाला फुल कोर्स लेते हो तो उसकी फीस तेरह सौ रुपये, जिसके साथ आपको फरवरी वाला क्रैश कोर्स फ्री मिल जाएगा। और यदि आप क्रैश कोर्स लेते हो तो उसका चार्ज है हजार रुपये, ठीक है। तो यदि आपका पिछली बार पॉइंटों से नेट रुक गया, पॉइंटों से JRF रुक गया, फर्स्ट पेपर की वजह से आपका नेट रुक गया, फर्स्ट पेपर की वजह से आपका JRF रुक गया, तो आप क्रैश कोर्स लो, आपको फुल कोर्स की जरूरत नहीं है। और यदि आप फर्स्ट टाइम तैयारी करते कर रहे हो, अभी तक आपका नेट भी नहीं हुआ, अभी तक आपका JRF भी नहीं हुआ, ठीक है, और आपको लग रहा है कि अब की बार मेरा JRF नहीं होगा, तो आप फुल कोर्स लो, क्रैश कोर्स मैं साथ में दे दूंगा आपको, ठीक है, उसी चार्ज में। बैच लेने के लिए मेरे कॉन्टैक्ट नंबर है जिसके थ्रू आपको बैच मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं ज्योग्राफी सब्जेक्ट के बारे में। देखो ज्योग्राफी में वही चालीस दिन में मेरा टारगेट है अस्सी प्लस क्वेश्चन ठीक करने का, कि ज्योग्राफी में अस्सी परसेंट प्लस का स्कोर करना है, मतलब अस्सी क्वेश्चन ठीक करना है, मतलब एक सौ साठ प्लस का स्कोर करना है चालीस दिन में। अब ज्योग्राफी के क्रैश कोर्स में मैं क्या क्या किस तरीके से रहेगा, सबसे पहले मैं बता दूं किस यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल। देखो रीजनल प्लानिंग से छः सात क्वेश्चन है, कार्टोग्राफी से सात आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, जियो टेक्निकल से दो तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, स्टैटिकल से दो तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, पॉलिटिकल ज्योग्राफी से सात छः सात क्वेश्चन आ रहे हैं, सोशल कल्चर से सात आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, एग्रीकल्चर से चार पाँच क्वेश्चन आ रहे हैं, इंडस्ट्रियल ज्योग्राफी से दो तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, पॉपुलेशन ज्योग्राफी से छः सात क्वेश्चन आ रहे हैं, ट्रांसपोर्ट ज्योग्राफी से दो तीन क्वेश्चन आ रहे हैं, सेटलमेंट से पाँच छः क्वेश्चन आ रहे हैं, थोड़ से सात आठ क्वेश्चन आ रहे हैं, इकोनॉमिक से चार पाँच क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो यहां से टोटल कुल मिलाकर सड़सठ तिरसठ से पैंसठ के बीच में क्वेश्चन आएंगे इस वाले पोर्शन से। कितने? तिरसठ से पैंसठ क्वेश्चनों के बीच में। इसको मैंने सेशन फर्स्ट दिया है क्योंकि हम इसे हमें सबसे पहले कंप्लीट करना है, ठीक है। इसको सबसे पहले कंप्लीट करना है क्योंकि यहां से तिरसठ से पैंसठ के बीच में क्वेश्चन आने वाले हैं। और इसको मैंने कंप्लीट करवा दिया क्रैश कोर्स में केवल इक्यानवे घंटे में, ठीक है। इक्यानवे घंटे में आपको ये तिरसठ नंबर तिरसठ क्वेश्चनों का कंटेंट मिल जाएगा। केवल आपको इक्यानवे घंटे की क्लासेस देखनी है जहां से आप तिरसठ क्वेश्चन ठीक कर सकते हो। कितने? तिरसठ क्वेश्चन। तो यदि आप ये इक्यानवे घंटे की क्लास को थोड़ा सही ढंग से देख लेते हो तो आप आसानी से यहां से पचास से पचपन क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से ठीक कर जाओगे।
ठीक है, उसके बाद में हम बात करते हैं जियोमॉर्फोलॉजी, ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी की। इन तीनों की मैंने क्लास रिकॉर्ड की है 45 घंटे की। ठीक है, यहाँ से 17 से 18 क्वेश्चन आने वाले हैं। यदि आप ये 45 घंटे की क्लास देख लेते हो तो यहाँ से आपके लगभग 12 से 15 क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे। ठीक है, बाकी बात की जाए इंडिया ज्योग्राफी की, इसकी हमें क्लास नहीं देखनी, इसकी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवाऊंगा, उस पीडीएफ को पढ़ लेना। इंडिया ज्योग्राफी से 10 से 11 क्वेश्चन आते हैं, यदि आप उन पीडीएफ को पढ़ लोगे तो 7 से 8 क्वेश्चन आप बिल्कुल आसानी से ठीक कर जाओगे। ठीक है, तो ये है सारी की सारी प्लानिंग। हमें सबसे पहले जो तिरसठ नंबर का पोर्शन है सेशन फर्स्ट, जहां से हमें इक्यानवे घंटे की क्लासेस देखनी है, ये कंप्लीट करना है। उसके बाद में हमें सत्रह अट्ठारह नंबर का जो सत्रह अट्ठारह क्वेश्चनों का जो कंटेंट है पैंतालीस घंटे वाली क्लास, वो कंप्लीट करनी है। फिर हमें इंडिया ज्योग्राफी कंप्लीट करनी है। फिर 2010 से 2022 तक के previous year paper question solve करने हैं, इनको अच्छे से रटना है। फिर आपके पास टाइम बचता है तो आप यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान, झारखंड, उत्तराखंड के पीसीएस लेवल के क्वेश्चन पढ़ लेना, जो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, तो यदि आप बहुत बेस्ट प्लानिंग के साथ ज्योग्राफी से तैयारी करना चाहते हो, ज्योग्राफी में 80 प्लस क्वेश्चन ठीक करना चाहते हो, वो भी मात्र 40 दिन की तैयारी के साथ, तो आप हमारा क्रैश कोर्स के साथ जुड़ सकते हो। क्रैश कोर्स की फीस केवल बारह सौ रुपये, ज्योग्राफी का फुल कोर्स लेते हो तो उसकी फीस सत्रह सौ रुपये, जिसके साथ आपको ये क्रैश कोर्स बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। यदि आप फर्स्ट पेपर और ज्योग्राफी दोनों का क्रैश कोर्स लेते हो तो फीस केवल दो हज़ार रुपये, और यदि आप फर्स्ट पेपर और ज्योग्राफी दोनों का फुल कोर्स एक साथ लेते हो तो फीस केवल छब्बीस सौ रुपये, जिसके साथ आपको क्रैश कोर्स बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। और बैच आप मेरे इसी कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू ले सकते हैं। ठीक है, क्लासेज मैं आपको टेलीग्राम चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाऊंगा, जो कि मेरा प्राइवेट टेलीग्राम चैनल, वहां पर आपको क्लासेज बिल्कुल प्लानिंग के अकॉर्डिंग सारा कंटेंट मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों, फिर मिलते हैं एक बहुत ही शानदार वाली दूसरी प्लानिंग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye.